बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्री नाइन्थ क्लास। हम चैप्टर नंबर वन पढ़ रहे थे introduction to biology. Last time हमने पढ़ा relation of biology and Quran. Today's topic is Muslim scientist. ठीक है कि Muslim Scientist कौन कौन से थे और उन्होंने साइंस के फील्ड में क्या-क्या काम किया। ठीक है, Muslim scientist have made great contribution to study of science and we are aware of their success in different fields of science. बेटा आपने ये पैराग्राफ करना है, ठीक है, कि Muslim Scientist ने बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन की है साइंस में और हमें उनके जो उन्होंने काम किए हैं उनकी कामयाबियों का पता है। यहाँ पर आपको तीन साइंटिस्ट पढ़ाए जाएंगे, जाबिर बिन हयान, अब्दुल मालिक असमई एंड बू अली सीना। ठीक है, जाबिर बिन हयान कौन थे बेटा? आपने बताना है कि ये जो कीवर्ड्स हैं बेटा आपने हाईलाइट करनी है। He was born in Iran and practice medicine in Iraq. ठीक है, वो ईरान में पैदा हुए और इराक में उन्होंने प्रैक्टिस की किसकी? मेडिसिन की। मेडिसिन का फील्ड आप पढ़ चुके हैं पहले। ठीक है, he introduce experimental investigation in chemistry. उन्होंने केमिस्ट्री में एक्सपेरिमेंटल इन्वेस्टिगेशन को इंट्रोड्यूस करवाया, मीन्स के एक्सपेरिमेंट्स के बगैर केमिस्ट्री पहले हुआ करती थी। तब उन्होंने ये जाबिर बिन हयान ने क्या इंट्रोड्यूस किया कि एक्सपेरिमेंट्स होने चाहिए। ठीक है, and also wrote a number of books on plants and animals. देखिए केमिस्ट्री में भी उनके काम है और इसके अलावा प्लांट्स एनिमल्स आपको पता है कि किस में आएंगे, बायोलॉजी में। केमिस्ट्री और बायोलॉजी दोनों में उनके, उनका वर्क है। ठीक है, उनकी बुक्स कौन सी हैं ये आप हेडिंग्स के साथ लिखेंगे। ठीक है, कौन सी बुक्स हैं? अल नबातात मीन्स के प्लांट पे हैं और अल हैवान यानी एनिमल्स पे। ठीक है, जाबिर बिन हयान की दो बुक्स हैं, अल नबातात एंड अल हैवान। ईरान में पैदा हुए, इराक में इन्होंने प्रैक्टिस की मेडिसिन की, उन्होंने केमिस्ट्री में एक्सपेरिमेंटल। ठीक है, यहाँ पे आप हेडिंग दे लेंगे वर्क की कि क्या वर्क किया उन्होंने। He introduce experimental investigation in chemistry और दो बुक्स लिखे, अल नबातात एंड अल हैवान। ठीक है, फिर आ जाए अब्दुल मालिक असमई पे। He considered the first Muslim scientist who studied animals in detail. ठीक है, उन्हें पहला Muslim Scientist समझा जाता है जिन्होंने एनिमल्स को इतनी ज़्यादा डिटेल के साथ स्टडी किया। उनकी बुक्स कौन सी हैं फेमस? अल अबील मीन कैमल, अल खैल यानी हॉर्स, बेटा ये नाम उनके अरेबिक में दिए हुए हैं। अल अबील उनकी बुक का नेम है और उसका मतलब क्या होता है? अल अबील कैमल। ठीक है, अल खैल हॉर्स, अल वहूश एनिमल एंड खल्कल इंसान, इनके चार बुक्स आपने लिखने हैं। अब्दुल मालिक असमी। बेटा ये जो टॉपिक है ये ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे बुक्स पूछी जा सकती हैं किसी की भी। ठीक है, <clears throat> या किसी की भी, किसी का भी वर्क पूछा जा सकता है कि इस साइंटिस्ट का क्या, सिर्फ थ्री साइंटिस्ट हैं, आपने इनके ये याद कर लेने हैं क्योंकि ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर आ जाता है बू अली सीना। ठीक है, बू अली सीना ने क्या किया? He is honoured as a founder of medicine. Medicine का फाउंडर पूछा जा सकता है आपसे, who is founder of medicine, तो क्या कहना है आपने कि Abu Ali Sina is the founder of medicine and called as Avicenna of the West ठीक है? He was a physician भी थे वो फिलोसफर भी थे एस्ट्रोनॉमर भी थे और पोइट भी थे। देखें क्या कुछ थे फिजिशियन आपको पता है डॉक्टर को कहते हैं फिलोसफर थे एस्ट्रोनॉमर यानी उन्हें माहिर फल्कियात थे एंड पोइट भी थे। One of the book Al Quran fill Tibb is known as the canon of medicine in West ठीक है? अल कुरान फिल तिब इनकी बुक का नाम है अबू अली सीना का। बेटा आप आ जाएँ लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पे। लेवल क्या है ऑर्गेनाइजेशन के? किसी भी तंजीम के लेवल, ठीक है। अब हम बायोलॉजी पढ़ रहे हैं इसलिए हम पढ़ेंगे बायोलॉजी में तंजीम के क्या लेवल हैं, ठीक है। अब देखिए हम कहाँ से स्टार्ट करते हैं, सबसे छोटे से स्टार्ट करते हैं और फिर उसके बाद बड़े पे चलते जाते हैं, ठीक है, बड़े लेवल पे। सबसे छोटा लेवल क्या है? सब एटॉमिक एंड एटॉमिक लेवल, यानी एटम का और उसके अंदर जो हिस्से होंगे वो क्या कहलाएंगे? सब एटॉमिक लेवल, ठीक है। अब देखें all type of matter are made up of elements and each element consist of single kind of atom, ठीक है। हमें पता है तमाम जो मैटर होता है वो किस पे कंसिस्ट करता है? एलिमेंट्स पे, और एलिमेंट्स में एटम होते हैं और सेम टाइप होते हैं एटम्स, ठीक है। डिफरेंट टाइप के एटम्स मिलके एलिमेंट नहीं बनाते, एलिमेंट कौन बनाएगा? सेम टाइप ऑफ एटम्स जो होंगे मिलके क्या बनाएंगे? एलिमेंट्स। अब एटम का मतलब क्या है? ए नॉट टम कट, ठीक है, ठीक है। एटम का मतलब है जिसे कट ना किया जा सके, इनडिविजिबल, ठीक है, जिसे डिवाइड ना किया जा सके। Atoms are actually made up of many sub atomic particles. Sub atomic particles भी होते हैं एटम्स में। हम देखें the most stable sub atomic particles are, stable कौन से हैं सबसे ज़्यादा? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। इसके मुतल्लिक आप बार बार पढ़ेंगे भी, ठीक है, सबसे ज़्यादा ये स्टेबल होते हैं। Out of the 92 kind of element that occur in nature, हमें पता है कि नेचर में कितने एलिमेंट्स, अ, ने-, अ, पाए जाते हैं, 92, ठीक है। 16 are called bio elements. Bio का आप ब-, बहुत बार पढ़ चुके हैं, बायो का मतलब होता है जिंदा जानदार, ठीक है, ज़िंदगी। अब वो जा-, अ, अ, 92 एलिमेंट्स नेचुरली अकरिंग होते हैं, 16 उनमें से जो होते हैं वो जिंदा जानदारों में पाए जाते हैं और क्या कहलाते हैं? Bio elements. These take part in making the body mass of a living organism, ठीक है। Six element, 16 elements bio elements क्यों कहलाते हैं? <clears throat> Because they take part in making body mass of living organism, ठीक है। ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, what are bio elements and why they called bio elements. तो ये रीज़न आप लिखेंगे बेटा, ठीक है। ये क्या लिखेंगे आप, यहाँ से रीज़न स्टार्ट करेंगे, यहाँ पे आप लिख लें, ठीक है, ये रीज़न है। These elements, these take part in making the body mass of a living organism, so these are called bio elements. और इनके नेम आपने याद करने हैं बेटा 16 के।
यहाँ पे दिए हुए हैं out of these bio elements only six ये हैं और टेन ये हैं। ये सिक्सटीन एलिमेंट्स के बेटे आपने नाम याद करने हैं, सिर्फ इनके ये सिंबल्स नहीं याद करने, मैं इनके ने, नेम आपको कॉल कर देती हूँ, ये आपने याद करने। सिक्स जो है वो हमारे जिस्म का नाइन्टी नाइन परसेंट बनाते हैं और बाकी जो टेन है ये मिलकर सिर्फ वन परसेंट बनाते हैं हमारे जिस्म का बॉडी मास, ठीक है। वन परसेंट जो है हमारे जिस्म का बाकी टेन एलिमेंट्स बनाते हैं और जो सिक्स एलिमेंट्स ये हैं ये क्या बनाते हैं हमारे जिस्म का नाइन्टी नाइन परसेंट। अभी सिक्स एलिमेंट्स क्या है? ऑक्सीजन, ठीक है, आपको पता नहीं चाहिए ओ किसकी सिंबल है, ऑक्सीजन की। C for carbon, H for hydrogen, N for nitrogen, C A for calcium and P for phosphorus, ठीक है। बेटा आपने याद रखना है कि सी ए आपने इस तरह से नहीं लिखना, ठीक है। पहला सिंबल बड़ा होता है और सेकंड जो होता है वो छोटा होता है, अगर दो पे मुश्तमिल हो कोई सिंबल तो, ठीक है। Oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, calcium and phosphorus मिलकर हमारे जिस्म का कितना हिस्सा बनाते हैं, नाइन्टी नाइन परसेंट। ये देखें ऑक्सीजन ही हमारा सिर्फ सिक्सटी फाइव परसेंट बना देती है हिस्सा, कार्बन एटीन परसेंट, या आपने परसेंटेज भी बेटा याद करनी है, oxygen sixty five percent, carbon eighteen, hydrogen ten percent, nitrogen three percent, calcium two percent, phosphorus one percent. और बाकी देखें अदर सिर्फ वन परसेंट, अदर्स में कौन से शामिल हैं, ये टेन एलिमेंट्स हमने पढ़े हैं। K for K for potassium, S for sulphur, C L देखें एल स्मॉल है, ठीक है, C L for chlorine, N A for sodium, देखें एन कैपिटल है और ए स्मॉल है, M G for magnesium, F E for iron, C U for copper, M N for manganese, Z N for zinc and I for iodine, ठीक है। ये सब बेटा आपको सिंबल्स के साथ नेम भी याद होने चाहिए, ये सिक्स एलिमेंट्स का पता होना चाहिए जो हमारे नाइन्टी नाइन परसेंट मास बनाते हैं, और टेन का पता होना चाहिए जो हमारा सिर्फ वन परसेंट बनाते हैं, ठीक है। आपने याद करना है। साथ में आपने ये भी पढ़ लेना है कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कहाँ पाए जाते हैं। हमने तीन एलिमेंट्स पढ़े हैं ना कि मोस्ट स्टेबल कौन से हैं, सब एटॉमिक पार्टिकल्स, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ठीक है। अब वो लोकेशन बता रहे हैं कि प्रोटॉन न्यूट्रॉन कहाँ पाए जाते हैं, inside the nucleus while electron orbit in energy levels, ठीक है। जो न्यूक्लियस के बाहर एनर्जी लेवल होते हैं, शेल्स होते हैं, उनमें क्या पाए जाते हैं, इलेक्ट्रॉन्स, और न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ठीक है। और जितने इलेक्ट्रॉन सबसे बाहर वाले शेल में होंगे उस पर डिपेंड करती है उसकी रिएक्टिविटी, ये आपने याद कर लेना, ठीक है। Thank you.